तो चलिए अब एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें square root of x square plus four x plus six का इंटीग्रेशन करना है। तो चलिए अब हम इसका सॉल्यूशन देखते हैं। हम अभी पढ़ चुके हैं कि square root of x square plus a square का इंटीग्रेशन क्या होता है। तो हम इस पूरी टर्म को square root of x square plus a square की टर्म में स्प्लिट करने की कोशिश करते हैं। हम इस क्वेश्चन को रीअरेंज करके कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। इससे फायदा ये हुआ कि जब हम इसे आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमें मिलेगा square root of x plus two का होल स्क्वायर प्लस टू। अब यहाँ यदि हम x प्लस टू को y एज्यूम कर लें तो जो dx है वह dy के इक्वल हो जाएगा। इन सारी वैल्यूज को जब हम इस क्वेश्चन में सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमारा क्वेश्चन कुछ इस तरह का मिलेगा। अब हम यहाँ देख सकते हैं कि ये एक हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में मिल चुका है। हम इसका फॉर्मूला जानते हैं कि integration of square root of x square plus a square is equal to x by two into square root of x square plus a square plus a square by two log of mod x plus square root of x square plus a square plus integration constant c. जब हम इस फॉर्मूले को यहाँ अप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर कुछ इस तरह का मिलेगा। अब सिंस जो y है वह एक डमी वेरिएबल है जो कि हमने एज्यूम किया था एंड इसकी ओरिजिनली वैल्यू थी x प्लस टू। तो अब हम इस फाइनल आंसर में y की वैल्यू x प्लस टू सब्सटीट्यूट करेंगे, जिससे कि हमारा फाइनल आंसर कुछ इस तरह का मिलेगा। आपको इस टॉपिक के सारे कंसेप्ट्स अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे और इस टॉपिक में हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उसी टाइप के कुछ क्वेश्चंस अब आपको आपके स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, जो कि आपको खुद से सॉल्व करने हैं। अब आप इस वीडियो को 10 मिनट्स के लिए पॉज कीजिए और इन सभी क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिए। आई होप आप सभी ने इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया होगा। तो इनके आंसर्स ये हैं। तो अब इस टॉपिक की समरी कुछ इस प्रकार है कि हमने सबसे पहले integration of u dot v का फॉर्मूला पढ़ा था और उस फॉर्मूले के लिए हमने एक आइलेट रूल भी देखा था एंड हम उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग ही u and v assume करते थे। इसके अलावा हमने कुछ अलग-अलग फॉर्मेट के क्वेश्चंस देखे जिनका हमने इंटीग्रेशन करना सीखा। अब आपको ये रेफरेंस क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं।